हेलो फ्रेंड्स, मैंने एक लिंक आपको दिया है जो आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करके आपको hostinger पे आना है। अब आप कहेंगे कि मैंने hostinger ही क्यों चूज किया है। Hostinger इंडिया का इस समय one of the best hosting provider है, बहुत सस्ता है, बिगिनर फ्रेंडली है, बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं है, कुछ भी नहीं करना होता है, सब कुछ बहुत इजी वे में मैनेज हो जाता है। मैं आपको जब आप लिंक पे क्लिक करके हमारे दिए गए लिंक से आप यहाँ पे आएंगे, एक कूपन मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि ये जितने डिस्काउंट चला रहे हैं उसके अलावा भी आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट देगा, जिससे आप अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद hostinger पे आप आ चुके हैं, ये one of the best hosting provider है। यहाँ पे बहुत सारी सेल्स चल रही है, ठीक है ना, देखो यहाँ दिखाता रहता है। नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे देखिए प्लान्स मेंशन है। देखिए business और क्लाउड ये उनके लिए है जो कि ऑलरेडी बड़े ब्रांड्स हैं, जिनके पास बड़ा ट्रैफिक है, क्योंकि आप में से ज़्यादा लोग स्मॉल या मीडियम स्केल बिजनेसमैन हैं जिनके पास शायद वेबसाइट नहीं है, तो अभी आपके लिए प्रीमियम बेहतर रहेगा। जब ट्रैफिक आने लगे, सेल्स आने लगे, तो आप माइग्रेट कर लीजिएगा आगे के प्लान्स में। सिंगल आपके लिए नहीं है क्योंकि आप ecommerce website चलाने जा रहे हैं, ये उतना ट्रैफिक का लोड ही नहीं ले पाएगा, क्रैश कर सकता है। आपके लिए बेहतर कौन सा है? प्रीमियम। यहाँ पे फायदे बहुत सारे हैं। आपको 100 वेबसाइट मतलब आप 100 सब डोमेन बना सकते हैं, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस आपको मिलेगी, 100 जीबी एसएसडी मिलेगी आपको, ठीक है ना, बहुत तेज, अच्छी, बहुत फास्ट हार्ड डिस्क होती है ये। उसके बाद यहाँ पे weekly backup, free email, unlimited free SSL मिल रहा है और मेन आपको Free Domain भी मिल रहा है। एक साल के लिए आपको Free Domain मिल रहा है। तो चलिए ये चूज करते हैं। मैं भी आपके साथ वेबसाइट बनाऊंगा तो मैं भी आपके लिए पेमेंट करके मैं खुद परचेज कर रहा हूं डोमेन Hosting, जिससे मैं आपको सब कुछ बता पाऊं। अदरवाइज मेरे पास मेरी वेबसाइट है, वहां से बताऊंगा, आपको उतना समझ में नहीं आएगा, क्योंकि फिर शुरुआत से कैसे मैं उसको रीसेट तो कर नहीं सकता, मेरी रनिंग वेबसाइट है, ट्रैफिक आता है उस पर। तो मैं खुद यहाँ से आपको ये सारी चीज़ें लाइव करके दिखा रहा हूँ, जिससे आपका काम आसान हो जाए। अब यहाँ पे आने के बाद ये आपसे कह रहा है कि आप चूज करो कि आपको कितने महीने वाला प्लान चाहिए। हमेशा याद रखिए, ये चाहे hostinger हो या कोई और Hosting प्रोवाइडर हो, जितने ज़्यादा महीने का प्लान आप लेते हैं उतना आपको सस्ता पड़ता है और उतना आपके लिए बेहतर रहता है। क्यों? अब आपने मान लो 12 महीने का ले लिया, उसके बाद आपको रिन्यू करना पड़ेगा और जब आप रिन्यू करोगे तो कोई भी Hosting प्रोवाइडर हो वो थोड़े ज़्यादा पैसे लेता है। इसीलिए शुरुआत में ही जितना ज़्यादा से ज़्यादा ले पाओ उतना बेहतर रहता है। बाकी आपका पॉकेट क्या है, क्या अलाउ करता है, वो आप देख लीजिएगा। इनमें से आप कुछ भी ले लीजिए। मान लीजिए आपको लगता है कि ये 48 मंथ है, इसमें सबसे बेहतर क्या है जो उन्होंने होम पेज पे दिखाया हुआ है कि इस समय जो लोग 48 मंथ का प्लान ले रहे हैं उनको 2 महीने अपनी तरफ से ये फ्री दे रहे हैं। ओवरऑल कैलकुलेशन आप करेंगे तो मात्र एक सौ रुपए पर मंथ में आपको Hosting मिल जा रही है, वो भी प्रीमियम Hosting. तो आपको क्या चाहिए? अदरवाइज आपके पास बजट नहीं है तो आप नीचे भी आ सकते हैं और 24 महीने का ले सकते हैं। एक महीने का कोई मतलब नहीं, 12 महीने बहुत महंगे पड़ेंगे आपको, तो आप 24 या 48 जो आपको आपका बजट हो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। यहाँ साफ लिखा है कि पहले साल के लिए डोमेन भी इनकी तरफ से आपको फ्री दिया जा रहा है, आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए यहाँ पे मैंने ये चूज कर लिया, ठीक है ना। ये चूज करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपना एक hostinger सी पैनल अकाउंट बनाना है, जिससे आपका पूरा कंट्रोल पैनल मैनेज होने वाला है। आपको अपना ईमेल एड्रेस, पासवर्ड यहाँ से देना है। याद रखिए ये ईमेल और एड्रेस, जो ईमेल एड्रेस और जो पासवर्ड है ये सी पैनल का है, मतलब जो हमारा hostinger का कंट्रोलर है। अभी हम कोई वर्डप्रेस वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। तो सिंपली चलिए ईमेल एड्रेस पासवर्ड यहाँ पे मेंशन करते हैं और मैं अपना ईमेल एड्रेस पासवर्ड यहाँ पे मेंशन करता हूँ, आप अपना मेंशन यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो यूजर आईडी और पासवर्ड आप अच्छे से लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा कि आपने क्या डाला हुआ है। उसके बाद मैं लॉगिन कर चुका हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं साइन अप कर चुका हूँ। फिर नीचे आते हैं। मान लीजिए मैंने 24 मंथ्स का प्लान लिया हुआ है। यहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन हैं आपके पास में। तो अगर आप ये 24 मंथ्स वाला प्लान लेते हैं तो ये आपको मात्र चार हज़ार दो सौ छियानवे रुपये में पड़ रहा है, जो कि वैसे तो चौदह हज़ार तीन सौ छिहत्तर का है, पूरा डिस्काउंट हो जा रहा है। पहले साल के लिए आपको डोमेन फ्री मिल रही है, तो आपको कोई पैसे नहीं देने हैं। प्राइवेसी प्रोटेक्शन भी आपको फ्री में दिया जा रहा है। यहाँ पे अपना सारी इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करना है क्योंकि आप Hosting खरीदने जा रहे हैं, तो ये सारा डेटाबेस जो भी आपका डेटा है यहाँ पे आप इसको रखिएगा। 70% अभी ये डिस्काउंट आपको दे रहे हैं, ये आ, इतने आपका डिस्काउंट हो गया, ये इतने टैक्स लग रहे हैं और टोटल ये इतना पैसा आपको देना है। लेकिन आप घबराइए नहीं, आपको मैं एक Coupon Code देता हूँ, वो आप किसी प्लान पे लगा सकते हैं, 12 महीने, 24 महीने, 48 महीने, सब जगह काम करेगा, काफी पैसे बचाने वाला है। तो चलिए यहाँ पे एक Coupon Code आपको इंटर करना है, मैं इसको कट करता हूँ। यहाँ पे आपको Coupon Code लिखना है एच ए टेन और एच ए टेन लिखने के बाद इसको अप्लाई कर देना है। जब आप अप्लाई करेंगे तो देखिए पाँच सौ रुपये, लगभग 500 से ज़्यादा रुपए आपके कम हो गए। अब सोचिए इतना डिस्काउंट hostinger आपको दे रहा है, इस कूपन से आपके 500 रुपए और कम हो गए, सिर्फ 4500, मतलब, आ, मोटा मोटा छियालीस सौ रुपए में आपका ट्वेंटी फोर मंथ, मतलब दो साल आपका चलेगा आपकी वेबसाइट और Hosting. तो बहुत अच्छी चीज़ें हैं ये। अब आपकी मर्जी, जो आपका पॉकेट अलाउ करे उसके हिसाब से आप यहाँ पे पेमेंट करके आगे बढ़िए। मैं भी यहाँ पे पेमेंट करके आगे बढ़ता हूँ।
जैसे ही आप पेमेंट करेंगे, पेमेंट करने के बाद आपके पास ये पेज आएगा। मैंने भी पेमेंट कर ली है, वो चीज़ें मैं आपको दिखाया नहीं क्योंकि वहाँ पे कार्ड डिटेल्स वगैरह होती हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपसे hostinger पूछ रहा है सी पैनल में जाने के लिए, पूछ रहा है कि भाई वेबसाइट आप किसके लिए बना रहे हैं, तो ये हम अपने business के लिए बना रहे हैं, ठीक है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप इनका आंसर नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। फर्स्ट टाइम वेबसाइट बना रहे हैं, यस फर्स्ट टाइम बना रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, इससे थोड़ा आपको फ़ायदा हो जाएगा, ये आपके लिए कस्टमाइजेशन कर देगा। वेबसाइट टाइप क्या है, ऑनलाइन स्टोर है हमारा, ठीक है, ऑनलाइन स्टोर हम बना रहे हैं। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सा सीएमएस हम यूज करेंगे, हम वर्डप्रेस यूज करने वाले हैं क्योंकि इससे बेहतर कुछ भी नहीं है। वर्डप्रेस हमने सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे वर्डप्रेस सिलेक्ट करने के बाद, क्योंकि वर्डप्रेस हमारा सीएमएस रहने वाला है जहाँ पे हम पूरी वेबसाइट की डिजाइनिंग करेंगे, यहाँ पे आपसे एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल और पासवर्ड पूछा जाएगा, मतलब आपको यहाँ से बनाना है। याद रखना ये ईमेल और पासवर्ड ये आपका वर्डप्रेस का है, जो आपने पेमेंट के पहले इंसर्ट किया था वो आपके सी पैनल का है, hostinger का है, और ये वर्डप्रेस का है। दोनों सेम रह सकते हैं, ज़्यादा अच्छा है दोनों सेम आप कर लीजिएगा, ज़्यादा आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए मैं इंसर्ट करता हूं पासवर्ड। यहाँ पे एक पासवर्ड इंसर्ट करने के बाद अब मुझे याद है मैंने क्या पासवर्ड यहाँ पे इंसर्ट किया है। देन हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ये थीम के लिए पूछ रहा है। देखो मैं जो बनाने वाला हूँ ecommerce website, वहाँ पे मैं एक प्री डिफाइंड टेम्पलेट यूज करूँगा जो कि एस्ट्रा पे बना हुआ है। एस्ट्रा बहुत बेहतरीन थीम है ecommerce वेबसाइट्स के लिए, तो ये फ्री है, यहाँ पे कोई पैसा नहीं देना है। तो चलिए हम एस्ट्रा यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। अगर मैं इसको स्किप कर दूँ तो ये सारी चीज़ें हमको मैनुअली करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। तो मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ, मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या कर रहा है, launch your website faster and smoother with our plugin selection. ये प्लगइन्स हैं जो ऑलरेडी ये आपको इंस्टॉल करके यहाँ पे दे देगा, लेकिन मैं आपसे कहूँगा यहाँ पे आपको नो करना है। मैं जो प्लगइन आपको बताऊंगा आपको वही इंस्टॉल करना है, तो ज़्यादा वेबसाइट आपकी स्लो नहीं होगी क्योंकि उस पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे व्हाट्स योर वेबसाइट नेम, यहाँ पे अपने को डोमेन क्लेम करना है जो एक साल के लिए हमको फ्री मिला हुआ है। अब जैसे यहाँ पे आपका जो ब्रांड है, जो आपका स्टोर फ्रंट है, जो आप नाम उसका डिसाइड करिए हैं, उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे डोमेन लेना है। E com shop dot com I think claim है, हाँ क्लेम कर लिया गया है, ये नहीं मिलेगा आपको। इसीलिए ये कहा जाता है कि वेबसाइट बाद में बनाएं बट डोमेन पहले लेके रख लें, कई बार मिलता नहीं है। अब जैसे ये नहीं मिल रहा है मुझे, तो e com shop dot com नहीं मिल रहा है। मैं तो इसलिए ये पूरा परचेजिंग किया हूँ कि मैं आपको सब कुछ करके दिखा पाऊँ, अदरवाइज मैं तो कोई नाम डिसाइड कर लूंगा क्योंकि ये मेरी डेमो वेबसाइट रहने वाली है। Business onset dot com available नहीं है, रजिस्टर्ड हो चुका है।
business onset dot in available है, ठीक है। अब अगर इसमें थोड़ा चेंज कर लें हम लोग, business onset आपको भी ऐसे देखना पड़ेगा, मे बी आपको तुरंत मिल जाए डॉट कॉम, अदरवाइज मे भी अगर रजिस्टर्ड हो तो फिर आप डॉट इन की तरफ जा सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम खास नहीं आने वाली है। अब यहाँ पे business onset डॉट कॉम नहीं मिल रहा है, business onset solutions S O L U, मैं इसको टाइप कर रहा हूँ, देखता हूँ अब तो मिलने जा, मिल जाना चाहिए। मैंने इसका नाम रख दिया business onset solutions dot com. मैंने जानबूझ के ऐसा रखा है क्योंकि ये मेरी डेमो वेबसाइट है। चलिए ओके है, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, रजिस्ट्रेशन को फिनिश कर देते हैं। ये चीज़ें आप बाद में भी एड्रेस वगैरह चेंज कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इस समय hostinger सी पैनल अपना काम कर रहा है। याद रखना सी पैनल को लोग एच पैनल भी कहते हैं, दोनों चीजें सेम हैं, चाहे वो सी पैनल हो या एच पैनल हो, एक ही बात है, आपको कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आगे पूछ रहा है कि आपकी टारगेट ऑडियंस कहाँ पे है, स्पेशली अभी तो हम इंडिया में हैं, इंडिया के लिए बना रहे हैं। चलिए इंडिया चूज करते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं, आप पहले ही इन चीज़ों को स्किप कर सकते थे और मैनुअली ये सारा काम कर सकते थे, लेकिन चूंकि अच्छा सा इंटरफेस बना हुआ है तो आप मेरे साथ करते हुए चले तो अच्छा रहेगा। इस समय जो हमारा सीएमएस है, जिसको हम वर्डप्रेस चूज किए हुए हैं, आप देखो वर्डप्रेस आपकी वेबसाइट पे इंस्टॉल हो रहा है। अगर इस सेटअप को हम स्किप कर देते तो फिर हम जाके वहां से वर्डप्रेस वगैरह को इंस्टॉल करते सी पैनल में जाके, तो वहां जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे वर्डप्रेस खुद ही इंस्टॉल हो रहा है। एक बार वर्डप्रेस यहाँ पे इंस्टॉल हो जाए तो आपका CMS content management system ready हो जाएगा, जहां पे हम अपनी पूरी वेबसाइट को मैनेज करने वाले हैं, बनाने वाले हैं। क्योंकि ये hostinger है, ये सिर्फ एच पैनल है या सी पैनल है, जहां पे आप, आप अपनी सेटिंग्स, डोमेन, Hosting, ये सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं। यहां से वेबसाइट नहीं बनती है, बट एक बार आपके डोमेन पे वर्डप्रेस इंस्टॉल हो जाए फिर हम आगे की तरफ प्रोसीड करेंगे। देखिए हमारा जो डोमेन है वहां पे वर्डप्रेस इंस्टॉल हो चुका है। ये हमारा एच पैनल है या सी पैनल है hostinger का। देखो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे आप अपना डेटाबेस, फाइल मैनेजर, यहाँ पे डोमेन्स का ऑप्शन है जहाँ पे आप जाके बहुत सारे सब डोमेन, 100 सब डोमेन बना सकते हैं। कभी आगे देखेंगे। ये मेरा डोमेन है business on set solutions dot com, ये मैंने लिया हुआ है क्योंकि business ONSET नहीं मिल रहा था। ये इंस्टॉल हो गया है। अब देखिए एसएसएल ऑटोमेटिक इनेबल कर दिया गया, क्योंकि एसएसएल नहीं होगा तो लॉक का साइन बन के नहीं आएगा। एक बार एसएसएल आपको मिल गया, क्योंकि hostinger आपको फ्री में देता है एसएसएल, तो उससे क्या होगा, हैकर्स आपके डेटा को हैक नहीं कर पाएंगे, हैक भी कर लेंगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अब चलिए एक बार चलते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर और वहां से हम वर्डप्रेस पे लॉगिन करते हैं।
ये देखिए business ONSET है। अब इसको क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है। अभी फिलहाल यहाँ पे एक सैंपल पेज है इस वेबसाइट पे। अभी देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, business onset solutions dot com. अब मुझे वर्डप्रेस पे जाना है, हम यहाँ से भी जाके वर्डप्रेस पे जा सकते हैं। ज़्यादा अच्छा है कि आप आपका जो डोमेन है उसके आगे ये स्लैश लगा करके आप लिखिए W P dash admin, W P dash admin, dash को हाइफन भी बोला जाता है। जैसे ही आप डब्ल्यू पी डैश एडमिन लिखेंगे वैसे ही आप इसके वर्डप्रेस वाले पेज पे आएंगे। अब यहाँ पे जो ईमेल आईडी और पासवर्ड मांगा जा रहा है वो वर्डप्रेस वाले का मांगा जा रहा है जो हम लोगों ने बनाया हुआ है। तो चलिए मैं यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। याद रखना ये एच पैनल का पासवर्ड नहीं है, एच पैनल आपका ये है जहां से आप अपनी, अ, डोमेन और Hosting आप कंट्रोल कर सकते हैं। मेन आपका ये है सीएमएस वर्डप्रेस जो है हमारा, ये आपका यहाँ पे आईडी पासवर्ड मांगा जा रहा है। दोनों आप सेम रख सकते हैं, दोनों अलग-अलग भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं रिकमेंड करूंगा आप सेम रखेंगे तो ज़्यादा भूलेंगे नहीं, कंफ्यूज नहीं होंगे। तो चलिए हम अपने वर्डप्रेस पे आ चुके हैं, पासवर्ड को सेव कर लेते हैं, बार-बार कौन टाइप करेगा। अब ये जो पेज है आपका, ये वर्डप्रेस का होम पेज है, आपके सीएमएस का होम पेज है। सारी चीजें हम यहीं पे करने वाले हैं। अभी देखना चुटकी में आपकी वेबसाइट बन जाएगी और आपको यकीन भी शायद ना हो कि इतनी जल्दी ecommerce website कैसे कोई बना सकता है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे business onset solutions dot com है, इसको चलो मैं एक न्यू पेज पे यहाँ पे ओपन कर देता हूं, जिससे आपको यकीन रहे कि हाँ बन भी सकता है कि नहीं। अभी देखो यहाँ पे सिर्फ एक सैंपल पेज आपको दिखाया जा रहा है और कुछ भी ऐसा वेबसाइट जैसा नहीं है। चलिए आपको फटाफट हम ecommerce website बना के दिखाते हैं। अब यहाँ पे जो आपका एच पैनल है या सी पैनल है, इसका काम खत्म हो चुका है, इसको आप बंद कर सकते हैं। सिंपली आप देखो यहाँ पे डोमेन, Hosting, ये सारी चीजें आप कंट्रोल कर सकते हैं, बिलिंग है, ये सब कुछ आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। अब आप इसको लॉग आउट कर सकते हैं क्योंकि अब इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं रह गया है। चलो इसको क्लोज कर देते हैं, क्योंकि इसलिए मैंने पहले आपको बता दिया कि एच पैनल या सी पैनल आप अलग चीज है, वर्डप्रेस जो हमारा सीएमएस है ये अलग चीज है। बहुत लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। चलिए इस समय हम वर्डप्रेस पे आ चुके हैं, आपको अपनी वेबसाइट हम बना के दिखाते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना है जब आप इस पेज पे आ जाएंगे, वैसे इस पेज पे आने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे मैंने सब बनाया वैसे भी कर सकते हैं, स्किप करके भी हम यहाँ पे आ सकते थे। अब यहाँ पे क्या है, सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद परमा लिंक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे पोस्ट नेम सेलेक्ट कर देना है, जिससे जिस पेज को हम डिजाइन करें उस पेज का नाम यहाँ पे लिख के आए। ये इजी रहता है गूगल पे रैंक कराने के लिए भी। अब एक बार देखिए मेरा सेव हो गया परमा लिंक। इसको सेव करने के बाद आपको जाना है कहाँ पे, प्लगइन में, और आपको एक न्यू प्लगइन इंस्टॉल करना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। यहां पे देखो सर्च बार है, यहां पे हमको सर्च करना है elementor। Elementor क्यों?
elementor फ्री है, इनका प्रो वर्जन भी है, लेकिन फ्री में ही आपका सारा काम हो जाता है, क्योंकि आपको elementor में क्या है कि कोई चीज़ डिजाइन भी करना है तो सिर्फ ड्रैग ड्रॉप करना है, कोई मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे देखो ये, ये वाला जो है इसको आपको इंस्टॉल करना है बाय elementor डॉट कॉम। तो इंस्टॉल नाउ पे आपको क्लिक करना है। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने के बाद एक बार ये इंस्टॉल हो जाए देन आपको इसको एक्टिवेट करना रहेगा। इस समय इंस्टॉल हो रहा है। elementor प्रो वर्जन भी आता है, बट आपको प्रो लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, पैसा देने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार आपने Hosting के लिए पे कर दिया, दैट्स इट, वही आपके लिए काफ़ी है। इसके बाद अब आपको एक रुपए भी इसमें कहीं भी लगने वाला नहीं है, सब कुछ मैं फ्री में आपको करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे आपकी प्लगइन इंस्टॉल हो गई, इसको एक्टिवेट कर देते हैं। अब एक बार elementor एक्टिवेट हो जाए तो क्या करना है ये मैं आपको बताने वाला हूं। ये एक प्लगइन है, याद रखना, जो मैंने बोला था ना, प्लगइन क्या है, ये स्मॉल सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज हैं जो आपकी वेबसाइट को एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करती हैं। कैसे, अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो इंस्टॉल प्लगइन में आपका elementor यहाँ पे दिखने लगा हुआ है। इनेबल ऑटो अपडेट, एक साथ ही सारा सिलेक्ट करके हम ऑटो अपडेट को इनेबल कर देते हैं। क्यों? इससे क्या होगा, कोई भी प्लगइन में अपडेट आता रहेगा वो ऑटोमेटिक होता रहेगा, आपके पास ईमेल आया जाए, ईमेल आ जाएगा कि अपडेट हो चुका है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब एक न्यू प्लगइन इंस्टॉल करते हैं। अभी तक हमने elementor इंस्टॉल किया है, बाकी जो दो प्लगइन है बाय डिफॉल्ट hostinger ने इंस्टॉल किया है। यहाँ पे अगेन आपको सर्च करना है elementor, ठीक है, elementor सर्च करना है और elementor लिखने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा स्टार्टर टेम्पलेट्स। ध्यान से देख लो, ये वाला चाहिए, वन मिलियन प्लस इसके इंस्टॉलेशन है। इस वाले प्लगइन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। अब ये इंस्टॉल हो जाए तो फिर आपको रियल मैजिक प्लगइन का दिखाई देगा। अब एक बार ये प्लगइन क्यों इंस्टॉल कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि मुझे तो ecommerce website बनानी ही नहीं है ना, बनी बनाई वेबसाइट लेके आना है, एडिट कर लेना है और उसको अपनी वेबसाइट बना लेना है। सिंपली इसको एक्टिवेट करना है, एक्टिवेट करना है। एक चीज देखो, अभी भी अगर मैं अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करूं, क्या है, कुछ है क्या? कुछ भी नहीं है, एक सैंपल पेज लिखा हुआ है। अब आपका जो प्लगइन है वो इंस्टॉल हो चुका है, इंस्टॉल हो गया है प्लगइन। तो जैसे ही प्लगइन आप इंस्टॉल करेंगे तो बिल्ड विद टेम्पलेट पे आपको क्लिक करना है। elementor, चूंकि मैं elementor के थ्रू काम कर रहा हूं, बहुत सिंपल है, फ्री में बहुत सारा काम आपको करके देगा। तो वहां से, यहां से आपको elementor चूज करना है। अब ये आपको ऐसा प्री डिफाइंड टेम्पलेट देने वाला है जो एलिमेंट कंपेटेबल हो और साथ ही में आपकी थीम भी सपोर्ट कर रही हो उसको। देखो यहाँ पे नीचे आओ, आपको बहुत सारे बने बनाए ecommerce website के टेम्पलेट मिल जाएंगे। बस आप इनको लगाओ और इनके ऑप्शन को चेंज कर दो, आपकी अपनी वेबसाइट बन गई। दो मिनट भी नहीं लगता अगर इसको देखा जाए। बाकी तो आप डिजाइनिंग कुछ भी करते रहो, बनने में दो मिनट लगता है ecommerce website को। पिछली बार जब मैंने सीरीज स्टार्ट की थी तो मैं मैनुअली करके दिखा रहा था, लेकिन लोगों को लगा, मुझे लगा कि लोग उतना ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं। इस बार मैंने कहा प्री डिफाइंड टेम्पलेट से बताते हैं। बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है। ये सारा काम आप मैनुअली खुद भी डिजाइन करके कर सकते हैं, बट करने की ज़रूरत ही क्या है जब फ्री में आपको मिल रहा है। यहाँ पे ecommerce कैटेगरी आप चूज कर सकते हैं। ये जितने टेम्पलेट्स यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं, जो प्रीमियम है वो खरीदने पड़ेंगे, जो फ्री है उन पे कुछ भी आपको नहीं देना है, आपको फ्री वाला ही यूज करना है। ये देखो ब्रांड स्टोर बहुत पॉपुलर है, ये ये फ्री टेम्पलेट है वेबसाइट का, जो कि कोई पैसा नहीं लेता। बहुत अच्छी वेबसाइट आपकी बनेगी। चलो इसी पे बना के दिखाते हैं। एक टेम्पलेट मैं बना के दिखा दे रहा हूं। अगर आपको ये नहीं, कोई मान लीजिए अलग कैटेगरीज है आपकी और यहाँ पे देखो बहुत सारे हैं, आपको कोई दूसरा पसंद आए है, सारी चीज़ें वही, सारे ऑप्शंस वही हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो चलिए मैं इसको क्लिक करता हूं, इस पर क्लिक करिएगा आप। जब आप क्लिक करेंगे तो ये लोड होगा। आप लोड होने दीजिए। लोड होने के बाद हम इसमें आगे बढ़ेंगे। ये देखो, ये कह रहा है कि अगर ये आप जो है स्टार्टर टेम्पलेट इंस्टॉल करते हैं तो आपकी वेबसाइट ऐसे दिखने वाली है। देखो कितनी अच्छी वेबसाइट है, कुछ करना ही नहीं है, बहुत सिंपल है ना, लाइट वेट है और अच्छी लग रही है, और ये हर टाइप के स्टोर के लिए काम करेगी। ठीक है, तो चलिए अभी हम यहाँ पे स्किप एंड कंटिन्यू करते हैं। आगे कलर वगैरह चेंज करने के लिए कह रहा है, कुछ भी नहीं करते हैं, जो करना होगा बाद में कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। ये सारे ऑप्शन टिक होने चाहिए, इनको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। भरना हो तो भर देना कि हाँ अपने लिए बना रहे हैं, otherwise submit and build your website पे क्लिक करना है। अब मैजिक स्टार्ट हो चुका है। इस प्लगइन का मैजिक आपको बस दिखने वाला है अभी। इस समय क्या लिखा हुआ आ रहा है, we are building your website. इस समय ये आपकी ecommerce website को बना रहा है। उस ecommerce website को बनाने के लिए woocommerce की जरूरत होगी, क्योंकि woocommerce ही, woocommerce के बिना ecommerce तो पॉसिबल नहीं है। सब कुछ आपको फ्री में ही दे देता है। woocommerce इंस्टॉल कर रहा है, एक्टिवेट कर रहा है, वो सारी प्लगइन इंस्टॉल करेगा जो आपके इस वेबसाइट या इस टाइप की वेबसाइट चलाने के लिए ज़रूरी है। सारे टेम्पलेट इंस्टॉल करेगा। थीम हमने एस्ट्रा पहले से इंस्टॉल कर रखी है, नहीं भी की होती ना तो ये एस्ट्रा अपने आप इंस्टॉल कर देता, क्योंकि ये एस्ट्रा पे ही चलने वाला है। ठीक है, कुछ थोड़ा सा टाइम लेगा। एक बार ये आपकी वेबसाइट को इंस्टॉल कर दे, ये टेम्पलेट वहाँ पे इंस्टॉल हो जाए, सब कुछ हो चुका है, उसके बाद तो सिर्फ हमको कस्टमाइज करना है और हमारी ecommerce website हमारे पास हो जाएगी, जिसको हम आसानी से amazon, flipkart, मीशो, जियो मार्ट जैसे जितने ecommerce मार्केट प्लेसेस हैं वहां पे मैन्युफैक्चर इंफॉर्मेशन, पैकर इंफॉर्मेशन में रिफ्लेक्ट करा सकते हैं। वहां से जो कस्टमर आपके ब्रांड को वेरीफाई करना चाहे, ऑथेंटिसिटी देखना चाहे कि ब्रांड कैसा है क्या है, गूगल करना चाहे, आपकी वेबसाइट पे लैंड करेगा। उससे उसका ट्रस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और आपका भी बहुत फ़ायदा है, क्योंकि इससे एक लॉयल्टी आपकी बढ़ती है, एक आपकी रेपुटेशन बनती है मार्केट में, क्योंकि बिना वेबसाइट के कुछ भी नहीं होने वाला। पता लगा आपने बहुत बढ़िया ब्रांड बनाया, लोग गूगल पे टाइप कर रहे हैं, उसका अता पता ही नहीं है, तो आप सोचो आप मार्केट में कहाँ तक चल पाओगे। इसीलिए वेबसाइट बनाना हमेशा बहुत ज़रूरी होता है। अभी भी देर नहीं हुई है, वेबसाइट बना लीजिए, धीरे-धीरे इस पे काम करिए, धीरे-धीरे इस पे ट्रैफिक आएगा। मैं मान लीजिए आपको अभी ऑनलाइन सेलिंग नहीं करनी है, फिलहाल आप वेबसाइट बना लीजिए, आगे आप ऑनलाइन सेलिंग करिएगा। क्यों? पहले वेबसाइट बन जाए, गूगल पे धीरे-धीरे रैंक करने लगे और एक बार रैंक कर जाए तो सारी चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं और फिर आप देखेंगे कि गूगल से भी आपको ट्रैफिक मिलेगा। ज़्यादा ट्रैफिक चाहिए, सीओडी ऑन करके Google ads, Facebook ads, social media ads, Instagram ads चला दीजिए, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगी। चलिए, आपकी जो वेबसाइट है वो बन चुकी है। तीन मिनट इसने लिए दिखा भी रहा है, तीन मिनट अठारह सेकंड में आपकी वेबसाइट बन चुकी है। और देखते हैं क्या बनाया इसने। व्यू योर वेबसाइट पे आप क्लिक करिए, ये देखिए आपकी वेबसाइट बन चुकी है। बस अपने को करना क्या है, ये सारे ऑप्शन एडिट कर डालने हैं अपने जैसे जो हमारे ब्रांड को मैच करेंगे, बाकी कुछ नहीं। वेबसाइट आपके सामने है, नहीं बिलीव है तो मेरा डोमेन क्या है, business onset solutions dot com. तो सिंपली फिर से मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूं। ये देखो, पहले एक सैंपल पेज आ रहा था ना, अब पूरी एक प्रॉपर वेबसाइट आ रही है। तो इस तरीके से फ्री में ecommerce website बन जाती है, कहीं कुछ भी नहीं करना, एक पैसे किसी को नहीं देना है, ओनली जो आपका पैसा लगाना वो Hosting के लिए लगा। मैंने भी तो Hosting परचेज की आपके लिए ना लाइव, क्यों? जिससे मैं सारी चीजें आपको दिखा पाऊं, समझा पाऊं और आपको समझ में आ जाए। आई होप ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। लिंक पे क्लिक करके hostinger पेज पे जाके कूपन कोड एच ए टेन जरूर अप्लाई करिएगा, इससे आपको एडिशनल ऑफ मिलने वाला है और आपके पैसे बचने वाले हैं। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.